अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। जैसे कि आप जानते ही हैं कि हम डेल्टन का एक आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं और आज हम देखेंगे कि इसके अंदर टेक्स्ट कमेंट्री और Hyperlinks को मिला के डेल्टन ने एक्टिविटी को कैसे एक्सप्लेन किया हुआ है कि टीचर्स किस तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस जो डेल्टन की एक्टिविटी है इसके अंदर हमें दो एग्जाम्पल मिलती हैं Hyperlink रिमार्क्स के लिए, और वो क्या है। पहला जो लिंक है वो आ रहा है एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग हेडिंग के साथ। जब आप इस आर्टिकल को देखेंगे और एंड में आप इसकी तस्वीर भी देखेंगे, the mouse has a problem, और इसके साथ ही एक डिस्क्रिप्शन शुरू हो जाती है इस लिंक के साथ। जब हम लिंक को क्लिक करेंगे और उसमें पता चलेगा कि माउस को किस किस्म की प्रॉब्लम है, और बुनियादी तौर पे चूहा एक छोटा जानवर है, वो शेर के पास है और वो उसे डर रहा है और आगे पीछे भाग रहा है, और भागते हुए कभी शेर की नाक के पास से गुजरता है, कभी उसके ऊपर से छलांग मारता है, जिसकी वजह से शेर उठ जाता है। अब इसके अंदर इंटरेस्टिंग किस्म के जो क्वेश्चंस हैं वो डेल्टन ने क्या पूछे हैं स्टूडेंट्स ने कि चूहा ये सब कुछ क्यों कर रहा है और वो क्यों इधर उधर भाग रहा है, जिसकी वजह से उसे पता है कि शेर एक बड़ा जानवर है, ख़तरनाक है, वो जाग गया तो वो गुस्से में आएगा। और किस तरीके से इलस्ट्रेशंस के अंदर चूहे के साइज़ को शेर के साइज़ से कंपैरिजन किया गया है और दिखाया गया है कि दोनों के साइज़ में किस किस्म का फ़र्क है, और इस फ़र्क के डेफिनेटली एक फ़िज़िकल मायने तो हैं लेकिन इसके साइकोलॉजिकल मायने भी हैं। जहाँ छोटा साइज़ होगा और जहाँ बहुत बड़ा जानवर होगा वहाँ ताकत का फ़र्क भी है, जो एक साइकोलॉजिकल फ़र्क है, ताकत के साथ साथ इख्तियार का फ़र्क भी है। तो इस किस्म की जो एक्सप्लेनेशन है वो स्टूडेंट फाइंड आउट कर सकते हैं कि किस तरीके से इलस्ट्रेटर जो है वो इन फ़र्क को आपको साइकोलॉजिकली दिखाता है और आप इसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। स्टूडेंट जो है वो अपने इस Hyperlink पे जब क्लिक करते हैं तो उन्होंने इंटरेस्टिंग किस्म के कमेंट लिखे हुए हैं। मिसाल के तौर पे कि चूहा बहुत डर गया था, इस वजह से डर के मारे उसे पता नहीं चल रहा था कि वो क्या एक्शंस कर रहा है, आ, या उसके फुलिश एक्शंस के पीछे चूहे का खौफ कैसे जो था वो इम्पोर्टेंट फैक्टर है। सो स्टूडेंट्स ने अपने डिफरेंट किस्म के कमेंट दिए हुए थे। उसके अलावा ऑडियो ऑप्शन भी अवेलेबल थी इन Hyperlink के अंदर, जिसके साथ ना सिर्फ आप टेक्स्ट पढ़ सकते थे बल्कि टेक्स्ट को सुन भी सकते थे, और Hyperlink के अंदर जो सवालात किए थे डाल्टन ने आ, उन सवालात को भी सुना जा सकता था। और उन सवालात को सुनने के बाद और टेक्स्ट को ओरली सुनने के बाद स्टूडेंट जो थे आ, उन्होंने अपना एनालिसिस करना था, सवालों के जवाब देने थे। Hyperlink में जो सवालात थे उन सवालात को पढ़ के उनको समझ के उनके जवाब देने थे। आ, इस किस्म की जो चीज़ें हैं जैसे कि oral explanation already add on कर देना Hyperlink के थ्रू, इससे डिस्कशन जो है बुनियादी तौर पे स्टूडेंट की वो इनरिच्ड हो जाती है। स्टूडेंट को ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलती है कि ना सिर्फ वो रीड आउट कर सकते हैं बल्कि उसको सुन भी सकते हैं। अगर कोई स्टूडेंट कंफर्टेबल हैं जस्ट रीडिंग के थ्रू तो वो इन तमाम ऑप्शंस को मिस कर देते हैं, उनको सुनने की ज़रूरत नहीं है, या वो इतनी ज़्यादा डिटेल में गो इनटू नहीं जाते।
जो तस्वीरें इसके अंदर ऐड ऑन की गई थी उनके अंदर जो स्टार्क डिफरेंस था कलर का और साइज़ का, उसके ऊपर डेफिनेटली सवालात थे। ये दो जो अलग क्रिएचर्स हैं, मखलूक है, एक शेर और एक चूहा, आ, उन दोनों के बारे में डिस्कशंस थी और उसके ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो Hyperlinks में स्टूडेंट ने या अपनी ऑडियो रिकॉर्डिंग करवानी थी आ, या उसके वो सिंपली अपने बैलून्स के अंदर अपने एक्सप्रेशन देने थे या तस्वीरों को ऐड ऑन करके अपने एक्सप्रेशन को एलेबोरेट करना था। वीडियो नरेशन का जो लिंक मौजूद था उसके अंदर आ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट किस्म की हेडिंग मौजूद थी जिसका नाम है lion is king of the jungle. अब इसका भी एक सिंबॉलिक मीनिंग है, इसके अंदर भी बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन हो सकती है और स्टूडेंट्स की जो अंडरस्टैंडिंग है कि किंग ऑफ द जंगल का मतलब क्या है और इसके साइकोलॉजिकल मीनिंग क्या है, इसके अंडरलाइंग मीनिंग क्या हो सकते हैं, उसके ऊपर वो अपनी डिस्कशन कर सकते थे और ऑथर की स्किल्स को भी डिस्कस कर सकते थे कि जो इस ऑथर ने कितने इंटरेस्टिंग तरीके से डायलॉग्स इस्तेमाल किए हैं जिससे पता चल रहा है कि शेर कितना बड़ा है, कितना ताकतवर है, कितना इख्तियार रखता है और चूहे के लिए कौन से डायलॉग्स और वर्ड्स यूज़ किए हैं जिससे पता चलता है कि इन दोनों की ताकत और इख्तियार में किस किस्म के फ़र्क हैं। सो ये जो Hyperlinks कमेंट्स थे I S slides के अंदर मौजूद थे। अब वैसे तो ये दो ही सिर्फ Hyperlinks कमेंट्स हैं जो आपको नज़र आएंगे डेल्टन की स्टडी में, लेकिन आप डेफिनेटली ये एक सिंपल स्टडी है, इसके अंदर आप मज़ीद Hyperlinks जब अपने स्टूडेंट्स के लिए बनाएंगे तो उसमें मज़ीद Hyperlinks ऐड ऑन कर सकते हैं। आ, इसके अलावा जो एक और इंटरेस्टिंग फीचर ऐड ऑन हो सकता है वो ये हो सकता है कि ऑथर ने क्यों इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए और इन अल्फाज के क्या मायने हैं और इन ये अल्फाज कैसे दो लोगों की पावर के डिफरेंसेस को बता सकते हैं। जैसे कि इसी कहानी में कुछ अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, टिमिड, एंग्री, जेनेरिक, इसके क्या मायने हो सकते हैं और इसके क्या साइकोलॉजिकल मायने हैं। तो ये भी वो इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हो सकते हैं आ, जो टीचर अब जब इतनी इंटरेस्टिंग कहानी बनाए पावर पॉइंट स्लाइड में और उसके साथ Hyperlinks क्रिएट करे जहां स्टूडेंट जाके उस पर अपने कमेंट्स करें, पिक्चर्स इंसर्ट करें, एक्सप्लेनेशन दें, अपनी ऑडियो रिकॉर्डिंग करें और दूसरों की ये तमाम चीज़ें देखें, तो डेफिनेटली ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर होगा। अब आपके सामने ये इलस्ट्रेशन है, इलस्ट्रेशन जो है डेफिनेटली डेल्टन की अपनी स्टडी है और रेफरेंस उसका साथ दिया हुआ है और आप इस इलस्ट्रेशन में देख सकते हैं कि हर एक्सप्लेनेशन के साथ जो है पावर पॉइंट की एक लिंक मौजूद है। स्टूडेंट जब लिंक पे क्लिक करते हैं तो वो कमेंट का सेक्शन खुल जाता है, वहाँ बलून्स भी हैं, वहाँ जो है कमेंट्री के लिए डिफरेंट बॉक्सेस भी हैं और वीडियो रिकॉर्डिंग और इमेजेस के इंसर्ट करने के लिए भी ऑप्शंस मौजूद हैं। और आप ये देखिए कि वहाँ पे जो इम्पोर्टेंट आपको इस तस्वीर के अंदर चीज़ नज़र आएगी वो ये नज़र आएगी कि ये बताने के लिए कि चूहा शेर से कितना छोटा है, उन्होंने चूहे की एक तस्वीर भी इंसर्ट की हुई है जो कीबोर्ड के ऊपर है। कीबोर्ड स्कूल्स में भी तमाम स्टूडेंट ने देखा हुआ है, घर में भी जिनके पास लैपटॉप्स होते हैं या कंप्यूटर होते हैं वो कीबोर्ड देख सकते हैं और वो साइज़ का डिफरेंस जो है आ, उसको वेट कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं और उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं और इंटरेस्टिंग किस्म के कमेंट बिल्डअप कर सकते हैं।